कंगना रनावत अक्सर अपने बयानों के वज़े से सुर्खियां बनी रहती है लेकिन इस बार कंगना रनावत की चर्चा इस वज़े से है क्यूंकि चिराग पास्वान का राम उन से जुड़ रहा कंगना रनावत इस वक्त भाजबा सांसर बन्दे के साथ सा कैबलेट मंतरी चिराग पास्वान को लेकर वीच चर्चाओं का केंद्र है दरसे लंडिये की मीटिंग के दोरान हुई दोनों की मलाकात को लेकर इंटरनेट पर खूब बाते हो रही है एक वीडियो वारल हो रहा दूमने कई साल पहले एक साथ फिल्म में मिले ना मिले हमने काम क्या था फिल्म में भली ये जूड़ी किसी को पसंद नाई हो लेकिन दोनों का सियासी करियर साथ में बन गया पर नीती और रागव चडधा की तरह इन्हें भी फैंस एक साथ देखना चाहते हैं इसे लेकर कई तरीके की पोस्ट भी वारल हो रही गूगल पर इनके नाम के साथ साथ दोनों के नटवर्थ की सर्च की जा रही बता दे कि नटवर्थ के बारे में चिराख कुमार बासवान, नेता राम विलास पासवान के बेटे हैं शुरुआस से ही राजनीती से जुड़े हैं वही कंग्ना ने पहली बार चुनावी मैदान में कदम रखा था उन्हें जीत हासिल हुई कंगना ने चुनाओं से पहले नामांगर पत्र दाखिल करते हुए अपनी चल अचल संपत्ति का प्योरा भी पेश किया था जिसमें उनके पास करोड़ों की संपत्ति कई किलो सोना चांदी हीरे के जेवरात का जिक्र रिख्या गया कंगना के पास कुल साड़े 91 करोड़ों की संपत्ति की जवानकारी है कंगना ने बताया कि उनके पास लगबग 5 करोड़ों की कियमत वाले लगबग 6 किलो सोने के जेवर 60 किलो चांदी जिसके कियमत 50 लाग और 3 करोड़ के हीरे के जेवर है अगर इस तरीके से देखा जाए तो कंगना काफी ज़्यादा संपत्ति वाली है चिडाग पासवान ने चुनायोग को जो हलफ नामा दिया था उन्होंने अपनी संपत्ति लगबग 5 करोड़ बताई थी इसमें कुल चल अचल संपत्ति शामिल है चिडाग पासवान के पास 30,00,00 के कीमत वाली एक फार्चुनर कार है और एक जिपसी है पता दे कंगना और चिडाग पासवान के संपत्ति के बार दोनों के जुड़े करियर और दोनों के बारे में लोग काफी चरचाए कर रहे क्योंकि दोनों को लोग साथ देखना चाहते, तरतरे के पोस्ट वारल हो रहे हैं, दोनों को लोग एक साथ देख रहे हैं, पहले कंगना तो अपने बयानों के वज़े से चर्चा में रहती थी, अब लेकिन दोनों का फिल्मी करियर ना बना, लेकिन दोनों का राजनीती करिय इसलिए परनीती रागव की तरह लोग कंगना को और चिराक को एक साथ जोड़े हैं अभी इनकी क्या रहा है अभी इस बारे में इनका कोई बयान सामने नहीं आया है